हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Rohini classes में। तो आज हम क्लास इलेवेंथ की पॉलिटिकल साइंस का chapter 7 का आखिरी पार्ट देखने जा रहे हैं। हमने संघवाद में जो है केंद्र की शक्तियों के बारे में चर्चा की थी और बहुत अच्छे तरीके से चर्चा की थी कि किस प्रकार राज्य की अपेक्षा केंद्र को किस प्रकार सर्वोच्च शक्ति प्राप्त है। और आज हम बात करेंगे जम्मू कश्मीर के बारे में कि 4 अगस्त 2019 के पहले का जम्मू कश्मीर कैसा था, क्या था और अब क्या है, ठीक है, क्या क्या चीज़ें परिवर्तित हुई हैं, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। फिर हम इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर लगाएंगे और आज इस चैप्टर को ख़त्म करेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। तो बात करते हैं जम्मू कश्मीर। देखिए जम्मू कश्मीर की अगर मैं स्थापना की बात करूँ तो इसकी स्थापना हुई थी 1954 और अब स्थापना 2019 में कैसे हुई ये भी मैं आपको बताती हूँ। देखिए जम्मू कश्मीर जो था ना, 5 अगस्त 2019 तक भारत का एक राज्य था, ठीक है, ध्यान रखेंगे 2019 तक ये जो है भारत का एक राज्य था और इसके पश्चात यानी कि अगस्त 2019 में इसे द्विविभाजित यानी कि जम्मू और कश्मीर और लद्दाख नामक दो केंद्र शासित जो है प्रदेश के रूप में स्थापित कर दिया गया। अगर मैं इस राज्य के पूर्व की बात करूं तो ये जो है ब्रिटिश भारत में जम्मू और कश्मीर रियासत नाम के शाही रियासत हुआ करता था, ठीक है। और ये जो राज्य है ना, इस राज्य का क्षेत्र जो था भारत के विभाजन के बाद से ही आप ये ध्यान रखो कि भारत, पाकिस्तान और चीन के बीच हमेशा से विवादित जो है विवादित रहा है, जिनमें से तीनों ने ही ना पूर्व रियासत के विभिन्न भागों पर आज भी नियंत्रण रखते हैं। आप ये देखो कि जम्मू कश्मीर के जो हिमालय पर्वत श्रृंखला वाला जो पोर्शन है, सबसे ऊंचा हिस्सा, इसे अपनी प्राकृतिक सौंदर्य और संसाधनों के नाम से जाना जाता है। और अगर जम्मू कश्मीर और लद्दाख के इलाके की बात करो तो इसमें जो है विशेष संस्कृतियां भी देखी जाती हैं। यहीं पे वैष्णो देवी और अमरनाथ की गुफाएं भी हैं, ठीक है, जहाँ पे जो है लोग, बहुत सारे लोग अमरनाथ यात्रा करने जाते हैं, वैष्णो देवी के दर्शन करने जाते हैं, ठीक है। तो अगर पूर्व जम्मू कश्मीर की बात करें तो इनकी रियासत में ना विभिन्न इलाकों का अधिकार होने का दावा हमेशा से भारत, पाकिस्तान और चीन ये तीनों देश करते आ रहे हैं। और भारतीय नियंत्रण वाला जो क्षेत्र है उसे जम्मू और कश्मीर कहा जाता है। यानी कि जो भारत, जो जिस क्षेत्र को जो है भारत ने नियंत्रण किया है उसे जम्मू और कश्मीर कहा जाता है, ठीक है, जिस पर वैध रूप से ना जम्मू कश्मीर के राजा द्वारा भारतीय संघ के अंतर्गत हस्तांतरित किया गया। अब देखिए पूर्व रियासत का जो उत्तरी और पश्चिमी पट्टी है ना, वो जो है पाकिस्तान पर काबिज है और रियासत का जो उत्तर पूर्वी क्षेत्र है वो चीन के नियंत्रण में है।
अब जो है जिसे जो है उसने भारत से उन्नीस सौ बासठ के युद्ध पर ना कब्जा कर लिया और इस इलाके को अक्साई चीन कहा जाता है। ध्यान रखेंगे क्या कहा जाता है, इस इलाके को अक्साई चीन कहा जाता है। और भारत जो है ना इन कब्जों को अवैध मानता है। क्या मानता है? अवैध मानता है। तो मैं आपको एक बात और बता दूं कि जम्मू नगर यानी कि जम्मू प्रांत का सबसे बड़ा नगर और राज्य की शीतकालीन राजधानी थी। और वहीं ना कश्मीर में स्थित श्रीनगर जो है गर्मी के मौसम में राज्य की राजधानी रहती थी, जो अब केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर की है। ठीक है, और जम्मू और कश्मीर में जम्मू कश्मीर, बलिस्तान, गिलगित के क्षेत्र सम्मिलित थे। और इस राज्य में जो है पाकिस्तान अधिकृत भाग को का क्षेत्र जो है दो लाख बाईस हजार दो सौ छत्तीस वर्ग किलोमीटर है, है जो भारत में है। ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखेंगे। अब आती है बात भारतीय संसद ने, ध्यान रखेंगे भारतीय संसद ने 5 अगस्त 2019 को इस राज्य की राजनीतिक स्थिति में भारी बदलाव करते हुए विधानसभा सहित, आप ये देखो विधानसभा सहित केंद्र शासित प्रदेश बना दिया और लद्दाख को भी जम्मू कश्मीर से अलग करके उसे केंद्र शासित जो है प्रदेश का दर्जा दे दिया गया। आइए थोड़ा सा इसके इतिहास के बारे में चलते हैं, है ना, फिर इसके वर्तमान के बारे में तो हम बात करेंगे ही। देखिए, आज़ादी के समय ना कश्मीर में पाकिस्तान ने घुसपैठ करके यानी कि घुसकर जो है कश्मीर के कुछ हिस्सों पर कब्जा कर लिया और बचा हिस्सा भारतीय राज्य जम्मू कश्मीर का अंग बना। तो मुस्लिम संगठनों ने ना क्या किया कि सांप्रदायिक गठबंधन बनाने शुरू कर दिए। सांप्रदायिक दंगे, ठीक है, यानी कि 1931 से पहले होते आ रहे थे। नेशनल कॉन्फ्रेंस जैसी पार्टियों ने ना राज्य में मुस्लिम प्रतिनिधित्व पर जोर दिया। अब उन्होंने क्या किया कि जम्मू और लद्दाख जो थे इनके क्षेत्र थे, इनकी अनदेखी की। अब आप ये देखो कि स्वतंत्रता के पाँच साल बाद भी ना जो जनसंघ के से, से जुड़े जो संगठन थे उन्होंने प्रजा परिषद से उस समय नेता जो थे वो शेख अब्दुल्ला की आलोचना की। और शेख जो अब्दुल्ला थे इन्होंने अपने एक भाषण में कहा था कि प्रजा परिषद भारत में एक धार्मिक शासन लाना चाहता है जहां मुसलमानों के धार्मिक हित कुचल दिए जाएंगे। और हमेशा जो ये जम्मू कश्मीर का मुद्दा रहा है ना, हमेशा सांप्रदायिक मुद्दा रहा है, ठीक है, तो ये चीज़ है। फिर क्या हुआ, उस समय थी प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी। इंदिरा गांधी के जो है जब जम्मू दौरा हुआ तो उस उसके बाद जो है फारूक अब्दुल्ला और उनके साथ ही मौलवी मोहम्मद फारूक, इन्होंने जो है कश्मीर में खुद को मुस्लिम नेता बताने की छवि बनाई। और मार्च उन्नीस सौ सतासी में ना स्थिति यहाँ तक आ गई कि श्रीनगर में जो रैली हुई उसमें मुस्लिम यूनाइटेड फ्रंट ने ये घोषणा कर दी कि कश्मीर की मुस्लिम पहचान एक धर्मनिरपेक्ष देश बची नहीं रह सकती। अब इधर क्या हुआ, इधर जम्मू के लोगों ने भी एक क्षेत्रवाद को धार्मिक रूप देने का काम आरंभ कर दिया।
इसके बाद क्या हुआ? इसके बाद राज्य में इस्लामिक जहाद, सांप्रदायिक हिंसा के कई से जो है कई लोग मारे जा चुके हैं। आप आए दिन जो है किससे सुनते रहते होंगे कि जम्मू कश्मीर में यहाँ अटैक हुआ, वहाँ अटैक हुआ, है ना। तो उन्नीस सौ नवासी में ना स्थानीय लोगों के सहयोग के कारण कश्मीर के मूल निवासी जो थे वो हिंदुओं के ऊपर इस्लामिक आतंकवाद करना शुरू कर दिए। अब जिसके कारण जो है हजारों लोगों की मृत्यु हुई, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना है। अगर मैं बात करूं भारत के जो है स्वतंत्रता के समय, तो उस समय थे राजा हरि सिंह। कौन थे वहां के महाराजा? हरि सिंह शासक थे, जो अपनी रियासत को स्वतंत्र राज्य रखना चाहते थे, ठीक है, स्वतंत्र राज्य रखना चाहते थे। अब शेख अब्दुल्ला के नेतृत्व में मुस्लिम कॉन्फ्रेंस कश्मीर के प्रमुख राजनीतिक पार्टी थी और उस समय हमारे भारत के प्रधानमंत्री थे जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। तो जवाहरलाल नेहरू ने क्या किया कि मोहम्मद अली जिन्ना से विवाद जनमत संग्रह सुलझाने की पेशकश की। अब जिसे जो है जिन्ना ने उस समय ठुकरा दिया। क्यों? क्योंकि उनको अपनी सैनिक कार्यवाही पर पूरा भरोसा था। फिर फिर क्या होना था? फिर महाराजा जो हरि सिंह थे, इन्होंने शेख अब्दुल्ला की सहमति से भारत में कुछ शर्तों के तहत विलय कर लिया। और भारतीय सेना ने जब राज्य की काफी हिस्सा बचा लिया था ना, तब इस विवाद को संयुक्त राष्ट्र में ले जाया गया और संयुक्त राष्ट्र महासभा ने उभय पक्ष के लिए जो है दो करार पारित किए। पहला करार ये हुआ कि पाकिस्तान तुरंत अपनी सेना काबिज हिस्से से खाली करे। दूसरा ये संकल्प पारित किया कि शांति होने के बाद दोनों देश कश्मीर के भविष्य का निर्धारण वहां की जनता की चाहत के हिसाब से करेंगे, यानी कि वहां की जनता जो चाहेगी वही जो है निर्णय लेंगे, ठीक है। तो इसीलिए जो है ये जम्मू कश्मीर जो है ना, आर्टिकल 370 यानी कि आर्टिकल 370 के द्वारा जम्मू कश्मीर को विशिष्ट स्थिति प्रदान की गई थी थी अब थी बोलेंगे, ठीक है। ये जब बुक में जो जब छापा गया था तो ये उस समय रहा था, है ना। और मैंने तो आपको बताया है कि पाँच अगस्त 2019, 5 अगस्त 2019 को इसे केंद्र शासित का दर्जा दे जम्मू और कश्मीर और एक लद्दाख, तो दो केंद्र शासित प्रदेश और जुड़ गए हमारे यहाँ। तो भारत विभाजन के समय हिंदुस्तान या पाकिस्तान में जो है किसी एक में शामिल होने के पास इनके पास विकल्प था, ठीक है। और स्वतंत्रता के तुरंत बाद पाकिस्तान और भारत के जो है बीच कश्मीर को लेकर युद्ध हुआ और इन परिस्थितियों में जम्मू कश्मीर के महाराजा ने भारत का चयन किया, जिनका नाम क्या था? महाराजा हरि सिंह। और अधिकांश मुस्लिम बहुल राज्यों ने पाकिस्तान का चयन चयन किया, पर जम्मू कश्मीर एक अपवाद था। और इस परिस्थिति में ना संविधान में उसे काफी ज्यादा स्वायत्तता दी गई। 370 के अनुसार आप ये देखो कि केंद्र सूची और समवर्ती सूची के किसी भी विषय पर संसद द्वारा कानून बनाने और उसे जम्मू कश्मीर में लागू करने के लिए ना इस राज्य की सहमति आवश्यक थी, ठीक है।
और एक अन्य राज्य की स्थिति से ये बिल्कुल भिन्न था। अन्य राज्यों के लिए तीन सूचियों द्वारा किया गया शक्ति विभाजन स्वतः ही प्रभावी हो जाता था, लेकिन जम्मू कश्मीर के संबंध में क्या प्रावधान था कि केंद्र सरकार को सीमित शक्तियां प्राप्त हैं थी, यानी कि ठीक है, और केंद्र सूची समवर्ती सूची में जो वर्णित शक्तियां थी ना, यहाँ पे प्रयोग करने के लिए राज्य सरकार से सहमति लेनी पड़ती थी और इससे जो है जम्मू कश्मीर राज्य को ज़्यादा स्वायत्तता मिल जाती। अब व्यवहार में देखें तो जम्मू कश्मीर को उतनी स्वायत्तता प्राप्त नहीं है जिसका संकेत अनुच्छेद 370 की भाषा में मिलता है। संविधान के अनुसार राष्ट्रपति को ये अधिकार है कि वह राज्य सरकार की सहमति से ये तय करे कि केंद्र सूची और समवर्ती सूची के कौन-कौन से प्रावधान राज्य के लिए प्रभावी होंगे। ठीक है, तो राष्ट्रपति ने जम्मू कश्मीर सरकार की सहमति से अब तक दो संवैधानिक आदेश जारी किए थे, जिनके अंतर्गत इन सूचियों में वर्णित जो है अधिकतर शक्तियों को राज्य में लागू किया जा सका। परिणाम स्वरूप क्या हुआ, जम्मू कश्मीर का एक अलग संविधान और ध्वज जरूर था, लेकिन संघीय और जो है समवर्ती सूची के विषय में राज्य के लिए कानून बनाने की संसदीय शक्ति को अब पूरी तरीके से स्वीकृति मिल गई थी। इसके अतिरिक्त क्या था, जम्मू कश्मीर और अन्य राज्य में एक अंतर ये है कि राज्य सरकार की सहमति के बिना जम्मू कश्मीर में आंतरिक अशांति के आधार पर आपातकाल लागू नहीं किया जा सकता था, है ना। ये सारी चीज़ें अब बदलाव हो गई हैं, क्या थी वो मैं बता रही हूँ आपको, है ना। संघ सरकार जो है जम्मू कश्मीर में वित्तीय आपात की स्थिति लागू नहीं कर सकती थी, राज्य के नीति निर्देशक तत्व यहाँ लागू नहीं हुआ करते थे। यहाँ यह बताना भी जरूरी है कि भारतीय संविधान के संशोधन अनुच्छेद 368 के अंतर्गत राज्य सरकार की सहमति से ही जो है जम्मू कश्मीर में लागू हो सकते थे। ठीक है, और अनेक लोगों की ये मान्यता थी कि संघीय व्यवस्था में शक्तियों का औपचारिक और समान विभाजन संघ की सभी इकाइयों में समान रूप से लागू होना चाहिए। तो जब भी ऐसे विशिष्ट प्रावधान की व्यवस्था जो है संविधान में की जाती है ना, तो कुछ विरोध भी होता है और इस बात की भी शंका होती है कि ऐसे विशिष्ट प्रावधानों से उन क्षेत्रों में अलगाववादी प्रवृत्तियां मुखर होती हैं और जो है विशिष्ट प्रावधानों को लेकर कुछ विवाद हैं। अब बात करते हैं वर्तमान जम्मू कश्मीर। ठीक है, तो वर्तमान जम्मू कश्मीर की बात करें तो अब जो है केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या कितनी हो गई, नौ हो गई। कितनी हो गई, नौ हो गई। एक जे एंड के और एक लद्दाख। ठीक है, पहली बार कोई राज्य केंद्र शासित प्रदेश बना, ये चीज ध्यान रखिएगा। ठीक है, और एक देश एक विधान और एक निशान यहाँ लागू हो गया। आप सभी को पता है कि आज़ादी के वक्त से ही केंद्र का हिस्सा रहा जो जम्मू कश्मीर है, इसके इतिहास और भूगोल 5 अगस्त 2019 से बिल्कुल बदल गया। ठीक है, यानी कि जम्मू कश्मीर और लद्दाख दो केंद्र शासित प्रदेश हो गए। दोनों केंद्र शासित प्रदेश देश के पहले गृह मंत्री और 560 से ज़्यादा रियासतों का विलय करने वाले सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती के मौके पर जो है ना ये आए थे।
ठीक है, और इसी के साथ देश में एक देश एक विधान एक निशान जो है वो लागू रह गया। और अब ध्यान रखेंगे, अब देश में 28 राज्य और 9 केंद्र शासित प्रदेश हैं। ध्यान रखेंगे कितने राज्य हैं, 28 राज्य और 9 केंद्र शासित प्रदेश। यानी कि जम्मू कश्मीर पुनर्गठन विधेयक 2019 के मुताबिक दोनों केंद्र शासित प्रदेशों को 31 अक्टूबर के वजूद में आना था। और ये पहली बार था कि जब जो है किसी राज्य को दो केंद्र शासित प्रदेशों में बांटा गया। ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखोगे आप। यानी कि अब से जो है विभिन्न केंद्र शासित प्रदेशों में जो चीज़ें लागू होंगी वो ऑटोमेटिकली जम्मू कश्मीर और लद्दाख में भी लागू होंगी। अब देखिए इस चैप्टर को पढ़ने का पर हमारा निष्कर्ष क्या निकला। संघवाद जो है एक इंद्रधनुष की भांति होती है। अब जिस प्रकार आप जानते हैं ना कि इंद्रधनुष में सातों रंग जो है दिखते हैं आसमान में, जहां प्रत्येक रंग का अपना अलग ही अस्तित्व होता है, लेकिन वे सभी रंग जो है मिलकर एक सुंदर सद्भावनापूर्ण दृश्य उपस्थित करते हैं। तो संघीय व्यवस्था जो है ना केंद्र और राज्यों के बीच संतुलन बनाए रखने का कठिन कार्य करती है और कोई भी कानूनी और संस्थानिक फॉर्मूला जो है ना संघीय व्यवस्था के सुचारू रूप से कार्य करने की गारंटी नहीं दे सकता। और इसकी सफलता के लिए जनता और राजनीतिक प्रक्रिया को पारस्परिक विश्वास, सहनशीलता और सहयोग की भावना पर आधारित कुछ गुणा गुणों जो है मूल्यों और संस्कृति का विकास करना चाहिए। यानी कि जो संघवाद है वो एकता और अनेकता दोनों का आदर करता है। अनेकता और विविधताओं को समाप्त कर राष्ट्रीय एकता के लक्ष्य को प्राप्त नहीं किया जा सकता, ये चीज़ आप ध्यान रखिए। और ऐसी बाध्यकारी एकता जो है ना वास्तव में और ज़्यादा सामाजिक संघर्ष और अलगाव को जन्म देती है और जो अंत में एकता को ही नष्ट कर देती है। तो विभिन्नताओं और स्वायत्तता की मांगों के प्रति संवेदनशील और उत्तरदायी राजनीतिक व्यवस्था ही जो है ना सहयोगी संघवाद का एकमात्र आधार हो सकती है। अब आइए थोड़ा प्रश्न लगा लेते हैं हम लोग। तो नीचे कुछ घटनाएं दी गई हैं, इनकी सूची दी गई है, इसमें आपको संघवाद की कार्यप्रणाली के रूप में चिन्हित करना है। तो सबसे पहला है, केंद्र सरकार ने मंगलवार को GNLF के नेतृत्व वाले दार्जिलिंग गोरखा हिल काउंसिल को छठी अनुसूची में वर्णित दर्जा देने की घोषणा की। इससे जो है पश्चिम बंगाल के इस पर्वतीय जिले में शासकीय निकाय को ज़्यादा स्वायत्तता प्राप्त होगी। दो दिन के गहन विचार विमर्श के बाद नई दिल्ली में केंद्र सरकार, पश्चिम बंगाल सरकार और सुभाष घीसिंग के नेतृत्व वाले गोरखा नेशनल लिबरेशन फ्रंट के जो है बीच त्रिपक्षीय समझौते पर हस्ताक्षर हुए। देखिए ये सही है, संघीय प्रणाली की स्थिति पाई जाती है इसमें। क्यों? क्योंकि सांस्कृतिक और भौगोलिक भौगोलिक जो समीपता है इसके आधार पर स्वायत्त परिषद का निर्माण कर शक्तियों का बंटवारा किया गया है और जिससे जो है उस निश्चित क्षेत्र के वहाँ स्थानीय लोगों की इच्छा और अपेक्षाओं के अनुसार विकास हो सके।
दूसरा, वर्षा प्रभावित प्रदेशों के लिए सरकार कार्य योजना लाएगी, यानी कि केंद्र सरकार ने वर्षा प्रभावित प्रदेशों से पुनर्निर्माण की विस्तृत योजना भेजने को कहा है ताकि वह अतिरिक्त राहत प्रदान करने की उनकी मांग पर फौरन कार्यवाही कर सके। तो वास्तविक संघीय प्रणाली की स्थिति ये भी दर्शाता है, कैसे, जिसमें केंद्र उन राज्यों के खर्चों का ब्यौरा माँगता है जो वर्षा से अधिक प्रभावित हुए हैं। क्यों? क्योंकि उनको आवश्यक सहायता दी जा सके। तीसरा, दिल्ली के लिए नए आयुक्त। तो देश की राजधानी दिल्ली में नए नगरपालिका आयुक्त को बहाल किया जाएगा और इस बात की पुष्टि करते हुए एमसीडी के वर्तमान आयुक्त राकेश मेहता ने कहा कि उन्हें अपने तबादले के आदेश मिल गए हैं और संभावना है कि भारतीय प्रशासनिक सेवा के अधिकारी अशोक कुमार उनकी जगह संभालेंगे। अशोक कुमार अरुणाचल प्रदेश के मुख्य सचिव की हैसियत से काम कर रहे हैं। 1975 बैच के भारतीय प्रशासनिक सेवा के अधिकारी श्री मेहता पिछले साढ़े तीन साल से आयुक्त की हैसियत से काम कर रहे हैं। तो तीसरा उदाहरण भी वास्तविक संघीय प्रणाली की स्थिति है। क्यों? क्योंकि इसमें भी अरुणाचल प्रदेश की पानी की आवश्यकता को पूरा करने के लिए ना आवश्यक धन की व्यवस्था की गई है। अगला क्वेश्चन है, बताना है इसमें कौन सा कथन सही होगा। तो देखिए, इसमें जो पहला कथन है, संघवाद से इस बात की संभावना बढ़ जाती है कि विभिन्न क्षेत्रों के लोग मेल जोल से रहेंगे और उन्हें इस बात का भय नहीं रहेगा कि एक की संस्कृति दूसरे पर लाद दी जाएगी। तो ये तो मुझे बिल्कुल सही लग रहा है, ठीक है। और तीसरा कथन भी सही है, संघीय प्रणाली इस बात को सुनिश्चित करती है कि जो केंद्र में सत्तासीन है उनकी शक्तियां सीमित रहें। तो क और ग जो है वो सही होगा। अब यहाँ पे जो है बेल्जियम के संविधान के कुछ प्रारंभिक अनुच्छेद लिखे गए हैं, इसके आधार पर ये बताना है कि बेल्जियम में संघवाद को किस रूप में साकार किया गया और भारत के संविधान के लिए ऐसा अनुच्छेद लिखने का प्रयास करके देखें। देखिए अनुच्छेद एक में क्या है, बेल्जियम एक संघीय राज्य है जो समुदायों और क्षेत्रों से बना है। अनुच्छेद दो में बेल्जियम के क्या है, बेल्जियम तीन समुदायों से बना है, फ्रेंच समुदाय, फ्लेमिश समुदाय और जर्मन समुदाय। अनुच्छेद तीन में क्या है, बेल्जियम तीन क्षेत्रों से मिलकर बना है, बैलून क्षेत्र, फ्लेमिश क्षेत्र और ब्रुसेल्स क्षेत्र। आर्टिकल फोर क्या है, बेल्जियम चार भाषाई क्षेत्र हैं, फ्रेंच भाषी, डच भाषी, ब्रुसेल्स की राजधानी द्विभाषी क्षेत्र और जर्मन भाषी क्षेत्र। राज्य का प्रत्येक कम्यून इन भाषाई क्षेत्रों में से किसी एक का हिस्सा रहा। आर्टिकल फाइव, वैलून क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले प्रांत है वैलून, ब्राबेंट, हेनॉल्ट, लेग, लग्जमबर्ग, नामूर और फ्लेमिश क्षेत्र के अंतर्गत शामिल प्रांत है Antwerp, Flemish Brabant, West Flanders और ईस्ट फ्लैंडर्स और लिम्बर्ग। अच्छा, अब ब्राजील के इस ये जो विवरण दिया गया है इससे ये स्पष्ट है कि बेल्जियम जो है समाज का एक बहुसंख्यक समाज है जिसमें विभिन्न जातियां हैं, विभिन्न भाषा है, ठीक है, और विभिन्न बोली के लोग रहते हैं जो अलग-अलग क्षेत्रों और प्रांतों में रहते हैं। अगर यही हम भारत के रेफरेंस में बात करें तो भारतीय समाज में संघीय समाज है जिसमें विभिन्न जाति, धर्म, संस्कृति, बोली और भाषा के लोग रहते हैं। अनेक भौगोलिकताएं भी हैं हमारे देश में। भारत में ऐसे उनतीस उनतीस राज्य का संघ है, ठीक है। और जो है भारत में राज्यों का निर्माण भाषा के आधार पर किया गया है। भारत में संघीय शासन प्रणाली है, लेकिन इनमें जो है अनेक एकात्मक तत्व भी हैं जिनको भारतीय आधार पर केंद्र और प्रांतों की शक्तियों के बीच बंटवारा किया गया है, है ना। ये चीज ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, कल्पना करें कि आपको संघवाद के संबंध में प्रावधान लिखने हैं, लगभग 300 शब्दों में एक लेख लिखें और विभिन्न बिंदुओं पर सुझाव दें। पहला बिंदु है केंद्र और प्रदेशों के बीच शक्तियों का बंटवारा। देखिए बहुल समाज में क्या होता है कि सभी वर्गों के विकास के लिए, उनके हितों की रक्षा के लिए प्रजातंत्रीय संघीय शासन प्रणाली बहुत आवश्यक है। तो संघीय ढांचे का निर्माण जो है संविधान की योजना के आधार पर तय किया जाना चाहिए। दूसरा, वित्त संसाधनों का विवरण। अब संघीय शासन प्रणाली की सबसे प्रमुख विशेषता तो यही है ना, केंद्र और राज्य के बीच जो है शक्तियों के बंटवारे और संघ का निर्माण संघीय सिद्धांतों के आधार पर होना चाहिए, जिससे संघ जो है राज्यों की मर्जी पर आधारित होना चाहिए और प्रांतीय और क्षेत्रीय विषयों पर राज्यों का नियंत्रण होना चाहिए और संघ के पास केवल राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय महत्व होने चाहिए। तीसरा, राज्यपाल की नियुक्ति। अब राज्यपाल राज्यों के संवैधानिक मुखिया होते हैं, इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। तो राष्ट्रपति जो है राज्यपालों की नियुक्ति केंद्र सरकार की सलाह पर करता है और राज्यपाल राज्यों में महत्वपूर्ण पद है, है ना, जो संवैधानिक मुखिया के साथ साथ केंद्र का एजेंट के रूप में भी काम करते हैं। तो राज्यपाल का पद जो है इस स्थिति के कारण राजनीतिकरण हो गया है इसका। अभी हमने जो है पिछले पार्ट में बहुत अच्छी तरीके से देखा भी है, यानी कि संघीय व्यवस्था की सफलता के लिए ये आवश्यक है कि इस पद का दुरुपयोग ना हो। किस पद का? राज्यपाल के पद का। और राज्यपाल की नियुक्ति में राज्यों के मुख्यमंत्री का भी परामर्श लिया जाना चाहिए और इस पद में जो है योग्य और निष्पक्ष व्यक्ति की नियुक्ति की जानी चाहिए। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा प्रांत के गठन के आधार होने चाहिए? सामान्य भाषा, सामान्य आर्थिक हित, सामान्य क्षेत्र, प्रशासनिक सुविधा। देखिए अभी तक भारत में राज्यों का गठन 1956, ध्यान रखेंगे 1956 के कानून के आधार पर भाषा के आधार पर होता है, लेकिन वर्तमान परिस्थिति को अगर देखा जाए तो प्रशासनिक सुविधा को जो है ना राज्यों के पुनर्गठन का जो है प्रमुख आधार माना जाता है, ताकि क्या हो, ताकि लोगों को अच्छा और कुशल शासन प्रदान किया जा सके, जिसमें जो है स्थानीय लोगों के विकास को भी जो है उसमें संभव हो, है ना।
अगला क्वेश्चन है, उत्तर भारत के प्रदेशों राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार के अधिकांश लोग हिंदी बोलते हैं और यदि इन सभी प्रांतों को मिलाकर एक प्रदेश बना दिया जाए तो क्या ऐसा करना संघवाद के विचार का संगत होगा? आप अपना तर्क दीजिए। देखिए, यदि जो है भारत में प्रदेश राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार, जो कि सभी हिंदी भाषी छात्र हैं, सभी को मिला दिया जाए ना, तो भाषी और सांस्कृतिक दृष्टि से तो ये सब इकाई के रूप में इकट्ठे हो सकते हैं, लेकिन क्या प्रशासनिक सुविधा है यहाँ? ठीक है, नहीं है, जवाब में नहीं है। तो छत्तीसगढ़, उत्तरांचल और झारखंड निर्माण जो है प्रशासनिक सुविधा के आधार पर ही किया गया है। ये चीज़ आपको ध्यान रखना होगा, है ना, इसीलिए तो इससे जो है अलग किए गए हैं। अब अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की ऐसी चार विशेषताओं का उल्लेख करें जिसमें प्रादेशिक सरकार की अपेक्षा केंद्रीय सरकार को ज़्यादा शक्ति प्रदान की गई है। देखिए, चार जो है शक्तिशाली केंद्र बनाया गया है। पहला है केंद्र के पक्ष में शक्तियों का बंटवारा किया गया है। दूसरा, राष्ट्रपति की जो आपातकालीन शक्तियां हैं। तीसरा, राज्यों में राष्ट्रपति शासन की व्यवस्था की गई है। चौथा, अखिल भारतीय सेवाओं की भूमिका। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, बहुत से प्रदेश राज्यपाल की भूमिका को लेकर नाखुश हैं, क्यों? अब आप देखिए, भारत की राजनीति में सबसे चर्चित पद किसका है? राज्यपाल का। अधिकांश राज्यों को अपने यहाँ राज्यपालों से जो है किसी कारण से शिकायत रहती है और इसका प्रमुख कारण ये है ना कि अधिकांश राज्यपालों की राजनीतिक पृष्ठभूमि होती है, यानी कि जिसके आधार पर उनकी केंद्र के शासक दल से उनकी नियुक्ति होती है। तो राज्यपाल जो है निरपेक्ष रूप से अपने कर्तव्यों को पूरा नहीं करते, इनकी भूमिका जो होती है ना केंद्र के एजेंट के रूप में होती है और जिसके आधार पर इनकी जिम्मेदारी जो होती है हमेशा केंद्रीय हितों की रक्षा करना होता है, लेकिन ये केंद्र की सरकार के दल के हितों के रक्षक बन जाते हैं। ठीक है, और जिससे जो है ना, जिससे राज्यों की सरकारों और राज्यपालों में हमेशा टकराव की स्थिति बनी रहती है। अगला क्वेश्चन है, यदि शासन संविधान के प्रावधानों के अनुकूल नहीं चल रहा है तो ऐसे प्रदेश में राष्ट्रपति शासन लगाया जा सकता है। अब आप ये बताएं कि निम्नलिखित में कौन सी स्थिति किसी देश में राष्ट्रपति शासन लगाने के लिहाज से संगत है और कौन सी नहीं, संक्षेप में कारण भी दें। तो कौन सा सही लग रहा है आपको? ग वाला देखिए, ग वाला मुझे सही लग रहा है। प्रदेश में हुए हाल ही के विधानसभा चुनाव में किसी दल को बहुमत नहीं मिला। भय यह है कि एक दल दूसरे दल के कुछ विधायकों से धन देकर अपने पक्ष में उसका समर्थन हासिल कर ले। तो क्या है, देखिए, जब जो है ऐसी स्थिति में जब चुनाव के बाद किसी भी दल को आवश्यक बहुमत प्राप्त ना हो तो इस बात की संभावना बढ़ जाती है कि राजनीतिक दल सरकार बनाने के प्रयास में जोड़ तोड़ या फिर राजनीति या एमएलए को खरीद फरोख्त कर दे। ठीक है, तो ये जो है राष्ट्रपति शासन लागू करने के लिए सबसे अधिक उपयुक्त है, जैसा कि हाल में जो है बिहार में हुआ था।
अगला क्वेश्चन है, ज़्यादा स्वायत्तता की चाह में प्रदेशों ने क्या मांगे उठाई हैं? देखिए 1960 से लगातार विभिन्न राज्यों ने प्रांतीय सर, जो है स्वतंत्रता की मांग लगातार उठाई है। वेस्ट बंगाल हो गए, पंजाब, तमिलनाडु, जम्मू कश्मीर और कुछ उत्तर पूर्वी राज्यों को जो है विशेष रूप से ये मांग आती रही है हमेशा से। पहली, केंद्र और राज्य के मध्य शक्तियों का बंटवारा प्रांतों के पक्ष में होना चाहिए। दूसरा, राज्यों की जो है केंद्र पर आर्थिक निर्भरता नहीं होनी चाहिए। तीसरा, राज्य के मामले में केंद्र का कम से कम हस्तक्षेप होना चाहिए। चौथा, राज्य के पद का दुरुपयोग नहीं होना चाहिए और राज्यपाल की नियुक्ति में राज्यों के मुख्यमंत्री की परामर्श लिया जाना चाहिए। पांचवा, सांस्कृतिक स्वायत्तता होनी चाहिए। छठवां, संवैधानिक संस्थाओं का दुरुपयोग नहीं होना चाहिए। आखिरी क्वेश्चन है, क्या कुछ प्रदेश में शासन के लिए विशेष प्रावधान होने चाहिए? क्या इससे दूसरे प्रदेशों में नाराजगी पैदा होती है? क्या इन विशेष प्रावधानों के कारण देश के विभिन्न क्षेत्रों के बीच एकता मजबूत करने में मदद मिलती है? तो बिल्कुल मिलती है। आप पूर्वोत्तर राज्य में देखिए, वहाँ आवागमन के साधन नहीं है, ठीक है, उतने ज़्यादा। दर्रे में जो है रोड बनी हुई है। इधर जम्मू कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा दिया गया था, ठीक है, वो चीज़ हटा ली गई है, लेकिन अभी भी पूर्वोत्तर राज्य में दिया गया और लेकिन उसकी वजह से कोई नाराज़गी नहीं पैदा हुई है और एकता तब भी मजबूत बनी हुई है, है ना। तो ये चीज़ है, क्योंकि भागीदारी तो सबकी मिल रही है ना, चाहे लोकसभा की सीट में हो चाहे राज्यसभा की सीट में हो, है ना, तो भागीदारी तो सबकी मिल रही है। तो इसलिए जो है इन विशेष प्रावधानों के बावजूद एकता मजबूत करने में हमें मदद मिली है। तो यहीं ख़त्म होता है ये चैप्टर संघवाद। कैसा लगा ये चैप्टर ज़रूर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। गाइस ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, जितने भी लोग इस वीडियो को देखते हैं सब लोग अगर 10-10 शेयर भी करेंगे तो जो है वीडियो बहुत लोगों तक पहुंचेगा। वीडियो जो है बहुत लोगों तक नहीं पहुंच रहा है, है ना। तो आप लोग प्लीज़ जितने लोग भी देख रहे हैं, मेरी बातें सुन रहे हैं, तो आप लोग ज़रूर शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। Thank you very much.